आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारे प्यारे छोटे छोटे से chocolate Mini Cake बना रही हूँ। बहुत ही चॉकलेटी हैं, बहुत सारे खा सकते हैं आप बिल्कुल निश्चिंत होके, क्योंकि इसमें कोई मैदा नहीं है, कोई बटर नहीं है। और तो और इसे बनाने के लिए अवन की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक कप भर के मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है यहाँ पर और दो चम्मच के करीब मैं इसमें कोको पाउडर डालूँगी। एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि जो भी चीज़ें हैं आपस में अच्छे से मिल जाएँ। उसके बाद दूसरे बर्तन में मैंने यहाँ आधा कप ऑयल ले लिया है, तो ये राइस ब्रांड ऑयल है, आप इसकी जगह बटर भी ले सकते हैं। और आधा कप मैंने यहाँ पे चीनी ली थी जिसे पीस लिया है, तो ये आधा कप से थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है। आधा कप ही आप यहाँ पे दही या फिर छाछ ले लीजिएगा, क्योंकि हम इसमें अंडा नहीं डाल रहे हैं तो उसकी जगह हम दही डाल रहे हैं। आप दही की जगह अंडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बिल्कुल अच्छी तरह से इसे हम फेंट लेंगे करीब दो से तीन मिनट तक। इसके बाद इसमें हमारे जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं वो इसमें डाल देंगे और इसे भी हमें बिल्कुल अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए अभी जो हम मिला रहे हैं ना, तो जो हमारा मिक्सचर है वो थोड़ा गाढ़ा है, तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लूँगी क्योंकि हमें इतना गाढ़ा मिक्सचर नहीं चाहिए। तो थोड़ा सा पानी मिला के मैंने इसे फेंट लिया है। तो देखिए बिल्कुल स्मूथ कंसिस्टेंसी हो गई है इसकी कि जब आप चम्मच से बैटर को उठाएँगे ना तो बिल्कुल स्मूथली उसे नीचे गिरना चाहिए। इसके बाद मैं इसमें थोड़ी चॉकलेट ऐड करूँगी। तो एक चौथाई कटोरी के करीब मैंने यहाँ डार्क चॉकलेट ली है, उसे पिघला लिया है मैंने माइक्रोवेव में। और देखिए ये पिघल गया है और अब इसे मैं इस मिक्सचर में मिला दूँगी ताकि जो हमारा cake है ना वो बहुत ही चॉकलेटी बने। चलिए बैटर हो गया हमारा बिल्कुल तैयार। तो इसे हम अवन में नहीं बना रहे हैं और मैं इसे अप्पे पैन में बना रही हूँ। तो नीचे थोड़ा सा बटर ग्रीस कर लिया है मैंने ताकि जो cake है ना वो नीचे चिपक ना जाए। उसके बाद एक एक चम्मच भर के बैटर मैं इसमें डाल दूँगी। बहुत ऊपर तक नहीं भरना है क्योंकि cake अभी थोड़ा सा फूलेगा। और जब बैटर हमारा पूरा फिल हो जाएगा तो ये chocolate cake बना रहे हैं हम, तो थोड़ा चॉकलेटी और बनाएँगे। मेरे पास डेयरी मिल्क है तो उसके पीसेस कर लेंगे और एक एक पीस को हम इस तरह से इसके अंदर डाल देंगे और ऊपर से बैटर से फिल कर देंगे। इसे बना रहे हैं गैस में, तो गैस जला लेते हैं, आंच को कम कर दीजिएगा। उसके बाद इसे चढ़ा के इसे ढक के कम आंच में तीन से चार मिनट तक हम पकाएँगे। और चार मिनट के बाद हम देख लेते हैं। तो देखिए जो हमारे cake है ना, मिनी केक, कितने प्यारे प्यारे से लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। अब इसे थोड़ा सा पलटा लेते हैं और तो चम्मच का पीछे वाला भाग ले लीजिएगा और देखिए इस तरह से पलटा लीजिएगा, बिल्कुल आसानी से निकल जाते हैं ये। और पलटा लेने के बाद इसे हमें वापस से पकाना है, तो इसे ढक कर हम कम आंच में दो मिनट के लिए और पका लेंगे। और दो मिनट के बाद देखिए जी कितने प्यारे प्यारे सुंदर सुंदर मिनी केक हमारे तैयार हो गए हैं। फ्रेंड्स इसे घर में आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छे बनते हैं। कि घर में ये सभी को बहुत पसंद आएंगे और आपको लगेगा भी नहीं कि इसमें मैदा नहीं है या बटर नहीं है या ये अवन में नहीं बना है। फ्रेंड्स आप इसे एंजॉय करिए। मैं मिलूंगी अब आपको अपनी अगली डिश के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।